Good morning friends, आज हम आपको जे जो डिस्कवर जो 125cc की जो बाइक है, उसकी जो आटोमेटिक जो चोक आती है इन पे चाहे वो 100cc का बाइक हो चाहे वो 125cc का हो जाहे बन 50cc का जो बाइक है जो इस पे कंपनी वालों ने एक आटोमेटिक चोक दी हुई है, जाद रखे जे जो कार्बोरे जो electronic मतलब method से ही जाने कि जो चोकोन करता है इस लिए company ने इसमें किसी भी तरह का कोई भी point नहीं दिया हुआ भी इसको operate करने के लिए जे एक automatic मतलब इसकी जो working है और ये working इसका principle क्या है जो हमारा piston blocket होती है जे दीखिए जहां पर company ने एक temperature sensor लगाया है जैसे ही मतलब इस मतलब हमारे piston block मतलब जैसे जे engine का जो temperature है मतलब low होगा तो मतलब जाने कि जे मतलब जाने कि आटोमेटिकली जे जो solenade valve को information देगा जे आन हो जाएगा और हमारे bike की जो है मतलब चोक जो है वो लग जाएगी और मतलब जाने कि हमारा जो bike को मतलब बाइक जो है उसकी fuel consumption जो है वो जादा हो जाएगी और मतलब जाने कि इसका मतलब जो इसका accelerate है जो rpm engine की वो automatically increase हो जाएगी कुछ second में approximate मतलब 4 जा 5 second में मतलब इसकी जो rpm है वो decrease हो जाएगी जैसे engine हमारा जो है गर्म हो जाता है और हम आपको ये बात बताने जा रहे हैं इसके काफ़ी drawback है और मतलब हमने इसको automatic से जो manual किया हुआ है वो कैसे किया हुआ है इसके देख लीजे दो method है जो इसको manual fork is कर लेना है और मतलब ऑसको मतलब जाने की आपने एक point पे मतलब इसके एक point पे जो उसकी दूसरी wire है इसके दूसरे point पे आपने दे देनी है जाहे आप इस मतलब स्वेच को मतलब जाने कि आपकि isकी next 숨ura के बहुँपर भी लगा सकते हैं इसको मतलब लगा सकते हैं मतलब ये दिखिये वैसे जे जो आटोमेटिक मतलब जानी कि जो सिस्टम इसका मतलब डलता है ये हमने उसकी उपर ही भी ज़्याक्तिAs है और मतलब जैसे हम इसको जैसे बाहर को कींचते हैं तो यह आटोमेटिकली उतनी देरता काम नहीं करेगा, मतलब इसके टेंपरिचर के अकॉर्डिंग लिए काम करेगा, जब आप इसको बंद कर देंगी तो यह बंद हो जाएगा, और अगर आपने इसको इसके जो कनेक्शन है आपके इसके ignition सिस्टम पे भी कर सकते हैं, ignition सिस्टम पे मतलब जाने की आपने इसके मतलब ignition switch के इसका जो कपला राता है, उसमें एक वाइट कलर की मतलब बैटरी से होती है, और दूसरी जो wire है वो brown color की होती है आपने मतलब जो brown color की wire है उसे मतलब short करके मतलब आपने मतलब इसको battery से power दे देनी है और एक neutral दे देनी है और series में आप फिर ऐसे करेंगे तो जे मतलब regular फिर इस पे उपर work करेगा लेकिन पर चलो हमने मतलब इस point को तो ऐसे install नहीं किया हमने इसको मतलब जे जो automatic system के उपर ही मतलब इसको लगा दिया है और मतलब इसको लगाने का purpose यह है कि मतलब जे जो bike है जब भी cold condition पे जाती है तो आपकी जो bike है मतलब वो automatically मतलब जाने की जे जो solenide वालव है जो का जाने की जे काम करता रहता है उसकी वज़े से आपके जो गाड़ी की fuel consumption जो है वो बढ़ती है इसलिए मतलब जाने की भी इसको हमने क्या किया है जे जो एक automatic जो इसका जो process है हमने इसको manually मतलब जाने की कर दिया है और जो friends आप भी इस method को अपना सकते हैं और जो भी आपका मतलब जाने की जे जो discover बजाज की bike को कोई भी हो जिसमें जो carburetor के उपर में जे जो solenide electronic जो component अबालव लगा है आप भी आप ऐसा कोई भी switch लेकर जे जो हॉरन की पत्ती है इसको मतलब जाने की जे जो 125cc जा 150cc की मतलब जाने की जहां पर company ने mounting दी होती है जे 125cc और 150cc की bike में mounting आती है जो 100cc का bike है उस पे जे mounting नहीं आती आपने इसको install कर देना है और इसकी जाने की easily मतलब आप जैसे गाड़ी पे राइड करती है तो आपके मतलब जे पॉंच में जे जो switch आ जाता है तो friends बस इस अपने वीडियो में हम आपको इतने ही information देना चाहते थे और अगर इस चीज में related अगर आपका कोई भी question हो तो आप मुझसे मतलब comment करके तो आप मुझसे पूछ सकते हैं और friends हमारा जो YouTube का अविनाश परपा चैनल है आप इसका subscribe करें और हमारी मतलब जो latest जो technical वीडियो है उसका ताकि notification आप तक पहुंच सके और आपकी किसी भी तरह की अगर query हो तो आप मुझको comment करके पूछ सकते हैं और हम मतलब आपकी मतलब जाने की सभी मतलब queries का हम आपको reply देने का प्रयास करेंगे धन्यवाद